Hello friends, welcome back to my channel Rainbow. और आज मैं आपको मेरा एक नया प्लांट दिखाने वाली हूँ। और ये प्लांट है अमेरिकन वैरायटी का hibiscus. कितना बड़ा होता है इसका फ्लावर देखिए फ्रेंड्स। और ऑस्ट्रेलियन वैरायटी का hibiscus भी ऐसा ही बड़ा फ्लावर होता है। और जो पुणे और बेंगलुरु वैरायटी का hibiscus होता है, इनके फ्लावर इससे छोटे होते हैं। तो इस प्लांट के सारी केयर के बारे में आज बताने वाली हूँ फ्रेंड्स। और पुणे बेंगलुरु जो हमारे hibiscus hybrid hibiscus मिलते हैं, इनसे इनकी केयर कुछ अलग होती है। तो वीडियो को पूरा देखें फ्रेंड्स। और आप कैसे पहचान पाएंगे कि ये अमेरिकन वैरायटी का hibiscus है, ये भी बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, पहले तो इसकी पहचान है कि इसके फ्लावर बहुत ही बड़े होते हैं दूसरे hybrid hibiscus से, और ये कॉस्टली भी आता है थोड़ा, जैसे वन फिफ्टी से स्टार्ट होके टू फिफ्टी तक का इनका प्राइस होता है। तो मैंने इस प्लांट को वन फिफ्टी रुपीज़ से ख़रीदा है और इस प्लांट को रिपोर्ट किए हुए एक महीना हो चुका है। और इसके रिपोर्ट करने के बाद ये पहला फ्लावर है। तो पहले क्या होता है, रिपोर्ट करने के बाद हमें फ्लावर लेना नहीं चाहिए, लेकिन मैंने आपसे ये प्लांट शेयर नहीं किया था, तो आज फर्स्ट टाइम शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो रिपोर्टिंग पर भी मेरे चैनल में वीडियो है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं hybrid hibiscus को कैसे रिपोर्ट करना चाहिए। और रिपोर्टिंग के बाद प्लांट से फ्लावर नहीं लेना चाहिए। तो मैंने ये कलियाँ प्लांट से हटा दिया है और रिपोर्टिंग के पहले भी प्लांट में जितनी कलियाँ थी उनको भी मैंने हटा दिया था। इससे प्लांट बहुत ही अच्छी तरह मिट्टी में सेट हो जाता है और एक महीने तक इस प्लांट में कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देना है।
ये प्लांट ठंडी
में बहुत ही अच्छी तरह फ्लावरिंग करता है और पंद्रह से पच्चीस डिग्री टेम्परेचर इसके लिए आइडियल होता है। तो हमारे यहाँ जब विंटर आता है तो ये विंटर में बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करता है फ्रेंड्स। और इस प्लांट के लिए सुबह और शाम की धूप काफ़ी होता है। सुबह के दो घंटे और शाम के दो घंटे इस प्लांट के लिए ठीक है, लेकिन दोपहर की डायरेक्ट सनलाइट में इस प्लांट को ना रखें। और मई जून की गर्मी में इस प्लांट को शेड में रखना चाहिए।
और इसकी मिट्टी बिल्कुल पोरस होनी चाहिए। मैंने इस प्लांट में थर्टी परसेंट मिट्टी, thirty percent sand and thirty percent compost दिया है। और जैसे और भी hibiscus प्लांट में मिट्टी बनाती हूँ, ऐसे ही सीवीड और फंगिसाइड नीम खली इसमें दे दिया है। तो फ्रेंड्स, इस प्लांट को हम कैसे पहचानेंगे? ये है हमारे देसी hibiscus और ये है अमेरिकन वैरायटी का hibiscus. इसकी पत्तियाँ स्मूथ नहीं होती, थोड़ी उबड़ खाबड़ होती है, ये देख सकते हैं आप। और बहुत ही थिक पत्तियाँ होती हैं। हमारे देसी hibiscus के जैसे पत्ते बहुत ही पतले और स्मूथ पत्ते नहीं होते, ये देखिए। और hybrid hibiscus के भी जो पत्ते होते हैं वो इतने हेवी नहीं होते, थिक नहीं होते, जो अमेरिकन और ऑस्ट्रेलियन वैरायटी का hibiscus का पत्ता थिक होता है। और इस प्लांट में क्या होता है, नीचे से ग्राफ्टिंग किया होता है, ऐसी जो स्टेम के यहाँ से ग्राफ्टिंग किया होता है। तो आप ग्राफ्टिंग देखकर पहचान सकते हैं कि ये अमेरिकन वैरायटी है। और ऑस्ट्रेलियन वैरायटी में भी ऐसे ही ग्राफ्टिंग मिलता है।
तो डेली मॉर्निंग।
मॉर्निंग में इस प्लांट में पानी की स्प्रे करनी चाहिए, इससे प्लांट की पत्तियां बहुत ही फ्रेश रहती हैं। और इस प्लांट में भी महीने में एक बार कंपोस्ट देना चाहिए मिट्टी में, और एक बार सीवीड जो एक्सट्रैक्ट होता है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, इनका स्प्रे भी महीने में एक बार करना चाहिए। और इस प्लांट में N P K nineteen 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 महीने में एक बार दे सकते हैं, इससे प्लांट की ग्रोथ अच्छी होती है। इस प्लांट में ट्वेंटी डेज़ के गैप में फंगिसाइड का यूज़ ज़रूर करना है और पॉट में भी फंगिसाइड का पानी ज़रूर देना है। तो फंगिसाइड आप कोई भी ले सकते हैं। तो फंगिसाइड सिर्फ दो ग्राम वन लीटर वाटर में घोल के स्प्रे कर सकते हैं और मिट्टी में भी दे सकते हैं। और प्लांट में रात को पानी बिल्कुल ना दें।
और
hybrid hibiscus के केयर के ऊपर मेरे चैनल में और भी वीडियो है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और मेरे चैनल में आपको ऐसी ही बढ़िया जानकारी मिलती रहेगी फ्रेंड्स। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। Thank you friends, bye.